क्या हाल चाल है मेरा नाम है विनब और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ टॉप फाइब बेस्ट अंड्रॉइड लांचर्स के बारे में जिसका यूज करके आप अपने फोन को काफी अच्छे से कस्टमाइज कर सकते हो तो फिर चलो यार राइट पे बत आता हूँ इन लांचर्स के बारे में ओकी जो फर्स्ट लांचर इस लिस्ट में वो है XOS लांचर तो इस लांचर का लुक आपको कुछ इस तरह का देखने को मिल जाएगा स्वाइप अप करने से आप अप्लिकेशन ड्रोर को एक्सिस कर सकते हो और यहां पे इस लांचर का डिफॉल्ट आइकन पैक है वो भी काफी अच्छा लगता है देखने में इसी के साथ यहां पे ऊपर में आपको इंस्टेंट एप्स का ओप्शन देखने को मिल जाता है और यह बेसिकली गेम्स है जिसे आप बिना इंस्टॉल किये खेल पाओगे और इसमें आपको टोटल अगर इसके जेस्टर साथकर्स की बात करें तो अगर आप होम स्क्रीन पे टूफिंगर से स्वाइप अप करते हो तो इससे आपका हिडन अप्लिकेशन का सेक्षन ओपन हो जाता है जहां पर आप अपने किसी भी अप्लिकेशन को हाइड कर पाओगे और इसके अलावा अग दिए अपने बáriaप करते हो तो यहां पर कुछ इस तरह का पेज ओपिन होगा जहां पर आपके रीसेंट अप्स क्रिकेट वेट्सकॉरी एवेंट्स फोन मास्टर वाल्ड क्लॉक और न्यूज्स नियुक्त लीस्ट यहां पर आपको एक सफल बटन देखने को ओप्शन मिल जाता है अगर आप उस पर टाप करते हो तो आपके फोन का वॉल पेपर आटोमाटिकली चेंज हो जाएगा तो काफी कमाल का लॉंचर है एक बार जरूर से इंस्टॉल करना नेक्स्ट अप्लिकेशन की अगर यहां पे बात करें तो हमारा जो नेक्स्ट अप्लिकेशन है वो है नोकिया जी लॉंचर तो यह बहुत ही मिनिमल सा लॉंचर है अगर आप इस लॉंचर के होम स्क्रीन से लेफ्ट स्वाइप करते हो तो आपका एप ड्रॉर ओपन हो नहीं है तो उसे सुपर सीड करने के लिए आपको एप ड्रॉर बटन भी दिया गया है लेकिन इन सब चीजों के अलावा इस लॉंचर का जो सेंटर ऑफ अट्रैक्शन है वो है इसका जेस्टर मोड तो इसके हल्प से आप अपने किसी भी आप्लिकेशन कॉन्टाक्ट और किसी टॉपिक के बारे में भी सर्च कर सकते हो और अगर आपको इस टेक्स को डिमूब करना है तो अगर आप लेफ्ट ड्रैक करते हो तो वह जेस्चर आपके बैक स्पेस की तरह वर्प करेगा और राइट स्वाइब जेस्चर आपके स्पेस की तरह वर्प करेगा तो काफ आप bottom से swipe up करते हो तो आपका notification panel open होगा जहां से आप कुछ short cuts को access तो कर ही पाओगे लेकिन उसके अलावा आप अपने applications का भी use कर सकते हो इसके अलावा इसके search bar में जो camera का option रहता है उससे आप barcode scan कर सकते हो या फिर किसी product को capture करके उससे related products के swapping भी कर पाओगे इसके अलावा यहां left side में आपको news article भी देखने को मिल जाएगा और कुछ दिनों बाल इसमें dark mode और landscape mode feature भी add होने वाला है तो on the whole काफी सही launcher है दू गिब इट आ शॉट जो next launcher है वो है fast key launcher तो as the name suggests यह somewhat keyboard से related है and same चीज़ यहां पे आपको देखने को मिल जाएगा इस launcher की home screen पे आपको एक default keyboard देखने को मिल जाता है जिसके help से आपने phone के किसी भी application या फिर contact सो search करके access कर सकते हो और यहां पे इसका जो app draw है उसमें जो भी apps हैं उसका size काफी बड़ा है तो इससे यह देखने में काफी clean सा लगता है लेकिन यह launcher आपको प्लेश्टूर पे देखने को नहीं मिलेगा I don't know why किस रीजन से इस launcher को प्लेश्टूर से down किया गया है लेकिन जो भी reason हो यह काफी unique सा launcher लगा मुझे ट्राइ करके देख सकते हो ओकी जो fifth and last launcher इस वीडियो का वो है arc square launcher तो इस launcher में आपको total 10 themes देखने को मिल जाते हैं जिसका आप use कर सकते हो और इसका जो default background color है वो है black जो काफी battery efficient है लेकिन अगर आप black color से board हो जाते हो तो आप किसी दूसरे background color का भी use कर सकते हो इसके अलावा इसमें आपको dedicated app drawer दिया गया है जिसे आप left side से access कर सकते हो तो on the whole काफी अच्छा सा launcher है एक बार जरूर से try करना तो बस इतना ही थयार इस वाले वीडियो के लिए अगर वीडियो पसंद आ गई हो तो ठोको like, comment फेको और हाँ subscribe करना मत बूलना until then goodbye and take care